Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका एसएससी जीडी का जो आंसर की है वो रिलीज़ कर दिया गया है और बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर की भी जो है वो चेक कर लिया है। जिन भी कैंडिडेट्स ने अगर अपना आंसर की चेक नहीं किया है तो आंसर की का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप वहां से ईजिली आंसर की जो है आप अपना चेक कर सकते हैं। आंसर की चेक करने के बाद जो है लगातार बच्चों का कमेंट्स आ रहा है कि सर मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं तो क्या मुझे फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट कटअप बताऊंगा। अगर आपके इतने मार्क्स रॉ मार्क्स बन रहे हैं तो आप अभी से ही जो है फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो एसएससी जीडी से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं एसएससी जीडी का पर सीट कंपटीशन जो है कितना रहने वाला है। तो सबसे पहले 2018 की बात कर ले तो 2018 में जो एसएससी जीडी का टोटल वैकेंसी निकाला गया था वो 60,210 वैकेंसी निकाला गया था। वहीं अगर बात कर ले इसमें जो है कितना फॉर्म फिल किया गया था बच्चों के द्वारा, तो बावन लाख बीस हज़ार तीन सौ पैंतीस कैंडिडेट्स ने जो है 2018 में अप्लाई किया था। वहीं अगर बात कर ले 2018 में कितने कैंडिडेट्स जो है एसएससी जीडी का एग्ज़ाम दिए थे, तीस लाख इकतालीस हज़ार दो सौ चौरासी कैंडिडेट जो है 2018 में एसएससी जीडी का जो एग्ज़ाम है वो दिए थे। और ये जो डाटा है वो एसएससी के तरफ से ही जो है ये रिलीज़ किया गया था। अब बात कर लेते हैं 2021 के बारे में। तो देखिए 2021 में जो एसएससी जीडी का टोटल वैकेंसी निकाला गया है वो पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट पर वैकेंसी निकाला गया है। वहीं अगर बात कर ले कितने कैंडिडेट जो है इस फॉर्म को फिल किए थे, तो इकहत्तर लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ उन्यासी कैंडिडेट जो है इस फॉर्म को फिल किए थे। वहीं अगर बात कर ले कितने कैंडिडेट जो है 2021 का एग्जाम दिए हैं 2000 जीडी का, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पैंतालीस लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ तीस कैंडिडेट जो है ये जीडी का 2021 का एग्ज़ाम दिए थे। और ये जो डाटा है ना ये आपका आरटीआई के थ्रू जो है पता लगाया गया था। तो ये तो हो गया पर सीट कंपटीशन का। देखिए मैं आपको बता दूं कि 2018 में जो आपका वैकेंसी था, आप यहाँ पे इस जो है डाटा सब कुछ देख सकते हैं और 2021 का भी जो आप डाटा देख सकते हैं। तो इस डाटा के अकॉर्डिंग आपको ये पता चलता है कि 2018 में जो वैकेंसी था उसका बहुत कम जो है इस बार 2021 में वैकेंसी आपका निकाला गया था। और इसमें जो है लगभग बहुत ज़्यादा कैंडिडेट जो है एग्ज़ाम भी दिए हैं। लेकिन मैं आपको फिर भी बता दूं कि 2018 का जो कटअप गया था उसके अकॉर्डिंग इस साल का जो कटअप रहेगा वो आपका कम रहने वाला है। और क्यों कम रहने वाला है वो भी मैं आपको बता दूं कि इस बार जो आपका निगेटिव मार्किंग है, 2018 में जो था आपका एसएससी जीडी के एग्जाम में निगेटिव मार्किंग नहीं था, लेकिन इस बार जो है 2018 2021 की बात कर ले तो 2021 में जो एसएससी जीडी का एग्जाम लिया गया है इसमें आपका निगेटिव मार्किंग था, ठीक है, और कितना था तो वन बाई फोर जो था इस बार आपका निगेटिव मार्किंग था। अब दूसरे फैक्टर की मैं बात कर लूँ, दूसरा फैक्टर इस बार कम क्यों जाएगा कट ऑफ आपका 2018 से, तो दूसरा फैक्टर यह है कि 2018 का जो क्वेश्चन पेपर का लेवल था ना वो ईजी टू मॉडरेट था, लेकिन इस बार का अगर आप क्वेश्चन लेवल की बात कर लो तो मॉडरेट टू हार्ड रहा था, यानी जो इस बार का क्वेश्चन का लेवल रहा था ना वो सीजीएल लेवल का रहने वाला था। तो बहुत सारे बच्चे जो है इस बार जो है बहुत कम क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट करके आए हैं। अब बात कर लेते हैं कि कितने कैंडिडेट्स को जो है फिजिकल के लिए बुलाया गया था 2018 में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तीस लाख इकतालीस हज़ार दो सौ चौरासी कैंडिडेट जो है 2018 में एसएससी जीडी का एग्जाम दिए थे, जिसमें जो है पाँच लाख पैंतीस हज़ार एक सौ उनहत्तर कैंडिडेट्स को जो है फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया गया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एग्जाम का जो पीएसटी यानी पीएसटी और पीईटी के लिए जो क्वालिफाई किया जाता था वो वन रेशियो टेन यानी जो वैकेंसी आपका निकाला जाता है उसके अकॉर्डिंग जो है दस गुना कैंडिडेट्स को जो है फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। यानी अगर 2021 की बात कर ले तो 2021 में जो है पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट पर वैकेंसी निकाला गया है। बात कर लेते कितने बच्चों को जो है फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाएगा, तो देखिए फिजिकल के लिए जो है दस कैंडिडेट्स को जो है सॉरी यहाँ पर दस गुना कैंडिडेट्स को जो है बुलाया जाता है। यानी अगर बात कर ले तो दो लाख बावन हज़ार दो सौ इकहत्तर कैंडिडेट्स को जो है फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। तो ये डाउट भी जो है आपका क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं कि किस स्टेट में जो है सबसे ज़्यादा कट ऑफ इस बार रहने वाला है, किस स्टेट में जो है मीडियम कट ऑफ रहने वाला है और किस स्टेट में जो आपका लो कट ऑफ रहने वाला है। तो अगर आप देखिए हरियाणा से अगर आप फॉर्म फिल किए हैं तो इस बार जो आपका हाई कट ऑफ रहने वाला है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, महाराष्ट्र, चंडीगढ़, गोवा, इन राज्यों से अगर आप फॉर्म भरे हैं ना तो इस बार जो एसएससी जीडी का जो कट ऑफ है ये इन राज्यों से सबसे ज़्यादा रहने वाला है। वहीं अगर मैं बात कर लूँ मीडियम कट ऑफ किस स्टेट का रहने वाला है तो देखिए अगर आप अरुणाचल प्रदेश, झारखंड, असम, मणिपुर, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, पंजाब, इन राज्यों से अगर आप फॉर्म फिल किए हैं तो इस बार जो आपका कट ऑफ रहने वाला है वो मीडियम रहने वाला है। वहीं अगर मैं बात कर लूँ लो कट ऑफ स्टेट के बारे में तो अगर आप उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, उसके बाद कर्नाटक, केरल, त्रिपुरा, सिक्किम, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अंडमान निकोबार, दादर नगर हवेली, दमन दीव, लक्षद्वीप और पुडुचेरी से अगर आप फॉर्म भरे हैं तो इस बार जो आपका कटऑफ जो है ना वो सबसे लो रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं कि आपका जो कटऑफ है वो 2021 में कितना रहने वाला है फिजिकल के लिए। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप हाई कट ऑफ स्टेट से फॉर्म फिल किए हैं तो अगर आप जनरल कैंडिडेट्स हैं तो अगर आपके मार्क्स 66 से 68 के बीच में आ रहे हैं, जो ये मार्क्स मैं बता रहा हूँ आपको रॉ मार्क्स बता रहा हूँ, ठीक है, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स आपको नहीं बता रहा हूँ। तो अगर आपके रॉ मार्क्स छियासठ से अड़सठ के बीच में आ रहे हैं तो आप अभी से ही जो है फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। वही अगर मैं फीमेल कैंडिडेट्स की बात कर लूँ, अगर हाई कट ऑफ स्टेट में अगर आप फॉर्म फिल किए हैं, जो कि कुछ देर पहले मैंने आपको हाई कट ऑफ स्टेट बताया है, तो अगर आप वहाँ से फिल किए हैं तो तिरसठ से पैंसठ के बीच में अगर आपका रॉ मार्क्स आ रहा है तो आप अभी से ही जो है फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकती है। अब बात कर लेते हैं ओबीसी कैंडिडेट्स के बारे में। तो ओबीसी में अगर आप चौंसठ से छियासठ के बीच में अगर आपका रॉ मार्क्स आ रहा है तो आप अभी से ही जो है फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर मैं गर्ल्स यानी फीमेल कैंडिडेट्स की बात कर लूँ तो साठ से बासठ के बीच में अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो आप अभी से ही जो तैयारी शुरू कर दीजिएगा। वहीं अगर मैं बात कर लूँ ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स की, तो ई डब्ल्यू एस में अगर आपका साठ से बासठ के बीच में रॉ मार्क्स आ रहा है तो आप अभी से ही तैयारी शुरू कीजिएगा। गर्ल्स की बात कर ले तो पचपन से संतावन के बीच आ रहा है तो आप अभी से ही तैयारी शुरू कीजिएगा। एससी की बात कर ले तो एससी में अगर आपका 50 से 60 के बीच में अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप अभी से ही जो है फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिएगा। वहीं मैं अगर फीमेल की बात कर लूँ एससी कैंडिडेट्स की तो तिरपन से पचपन के बीच मार्क्स आ रहा है तो आप तैयारी शुरू कीजिएगा। एसटी कैंडिडेट्स की बात कर ले तो पचपन से संतावन के बीच अगर आपके रॉ मार्क्स बन रहे हैं तो आप अभी से ही तैयारी शुरू कर दीजिएगा। वहीं अगर फीमेल की बात कर ले तो पचास से बावन के बीच आ रहे तो वहीं मैं एक्स सर्विसमैन की अगर बात कर लूँ छियालीस से अड़तालीस के बीच अगर आपके रॉ मार्क्स बन रहे हैं तो आप अभी से ही तैयारी शुरू कर दीजिएगा। वहीं मैं अगर फीमेल की बात कर लूँ तो पैसा पैंतालीस से सैंतालीस के बीच आ रहे हैं तो आप अभी से ही जो है तैयारी शुरू कर दीजिएगा। और ये जितने भी मैं कटअप बता रहा हूँ ना, लगभग दो लाख कैंडिडेट्स के सर्वे के बाद जो है आपको ये कटअप जो है बताया जा रहा है। तो अगर आप हाई कटअप स्टेट में अगर आप आ रहे हैं तो ये जो आपको कटअप रॉ मार्क्स जो है लाना बहुत ही ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं मीडियम कट ऑफ स्टेट के बारे में। तो देखिए मीडियम कट ऑफ स्टेट से अगर आप फॉर्म फिल किए हैं तो जनरल में अगर आपके रॉ मार्क्स बासठ से चौंसठ के बीच में बन रहे हैं तो आप अभी से तैयारी शुरू कीजिएगा मे, मेल कैंडिडेट्स। वहीं अगर फीमेल के साठ से बासठ के बीच में बन रहे हैं रॉ मार्क्स तो अभी से ही तैयारी शुरू कर दीजिएगा। ओबीसी की बात कर ले तो पचास से साठ के बीच, वहीं अगर फीमेल की बात कर ले तो छप्पन से अंठावन के बीच आपके रॉ मार्क्स होने चाहिए। वहीं अगर ई डब्ल्यू एस की बात कर ले तो ई डब्ल्यू एस में जो आपके पचपन से संतावन होने चाहिए। वहीं अगर मैं अगर बात कर लूँ फीमेल की तो बावन से चौवन के बीच जो है आपके रॉ मार्क्स होने चाहिए। सॉरी यहाँ पे माफ़ कीजिएगा, पचास से साठ नहीं, या फिफ्टी एट से सिक्सटी के बीच अगर आपके रॉ मार्क्स आ रहे हैं तो आप अभी से तैयारी शुरू कीजिएगा। एससी की बात कर लूँ तो एससी में अगर आपके बावन से चौवन के बीच आपके मार्क्स आ रहे हैं तो तैयारी शुरू कीजिएगा। फीमेल की बात कर ले तो पचास से बावन के बीच, वहीं अगर एसटी की बात कर ले तो पचास से बावन के बीच अगर मेल में आपके आ रहे हैं तो आप अभी से तैयारी शुरू कीजिएगा। वहीं अगर फीमेल की बात कर ले तो आपके अड़तालीस से पचास के बीच अगर आपके रॉ मार्क्स आ रहे हैं तो आप अभी से तैयारी शुरू कर दीजिएगा। उसके बाद मैं बात कर लूँ एक्स सर्विस मैन के बारे में, तो एक्स सर्विस मैन में अगर आपका चौवालीस से छियालीस के बीच आ रहा है तो आप अभी से तैयारी शुरू कीजिएगा। वहीं अगर मैं फीमेल कैंडिडेट्स की बात कर लूँ तो चालीस से बयालीस के बीच आ रहा है तो आप अभी से तैयारी शुरू कर दीजिएगा। तो ये तो रहा हमारा मीडियम कट ऑफ स्टेट के बारे में। अब हम लोग देख लेते हैं जो भी कैंडिडेट्स अगर लो कट ऑफ स्टेट से फॉर्म भरे हैं तो अगर आपका जनरल में पचपन से संतावन के बीच मार्क्स आ रहा है तो आप अभी से ही तैयारी शुरू कीजिएगा। वहीं फीमेल की बात कर ले तो पचास से बावन के बीच आपका मार्क्स रहने वाला है कट ऑफ। वहीं अगर ओबीसी की बात कर ले तो ओबीसी में जो आपका पचास से बावन के बीच रहने वाला है। वहीं मैं फीमेल की बात कर लूँ तो छियालीस से अड़तालीस के बीच रहने वाला है। ईडब्ल्यूएस की बात कर ले तो चौवालीस से छियालीस के बीच रहने वाला है। वहीं अगर फीमेल की बात कर ले तो चालीस से बयालीस के बीच रहने वाला है। एससी कैंडिडेट्स की अगर बात कर लूँ तो चालीस से बयालीस के बीच रहने वाला है। फीमेल की बात कर लूँ तो चौंतीस से चालीस के बीच आप, सॉरी चौंतीस नहीं अड़तीस से चालीस के बीच जो है आपका रॉ मार्क्स होना जरूरी है, तभी आप फिजिकल की तैयारी शुरू कीजिएगा। एसटी की बात कर ले तो एसटी में अगर आपका अड़तालीस से चालीस के बीच आ रहा है तो आप अभी से तैयारी शुरू कीजिएगा। फीमेल की बात कर ले तो पैंतीस से सैंतीस के बीच अगर आपके रॉ मार्क्स आ रहे हैं तो आप अभी से ही तैयारी शुरू कीजिएगा। वहीं अगर मैं बात कर लूँ एक्स सर्विसमैन के बारे में तो एक्स सर्विसमैन में अगर आपके चौंतीस से छत्तीस के बीच आ रहे हैं तो तैयारी शुरू कीजिएगा। वहीं अगर मैं फीमेल की बात कर लूँ तो तीस से बत्तीस के बीच अगर आपके रॉ मार्क्स आ रहे हैं तो आप अभी से ही तैयारी शुरू कर सकती हैं। तो ये तो थे हमारे लो कट ऑफ स्टेट के बारे में। तो देख लीजिए मैं सभी हाई कट ऑफ स्टेट के बारे में भी कट ऑफ आपको बता दिया हूँ, medium medium cut off state के बारे में भी आपका कट ऑफ बता दिया हूँ, उसके बाद लो कट ऑफ स्टेट के बारे में भी जो आपका कट ऑफ बता दिया हूँ। तो अगर आप जिस भी आ, मतलब जिस भी राज्य से अगर आप फॉर्म भरे हैं तो आप देख लीजिए कि आप किस राज्य में जो है आपका हाई कट ऑफ स्टेट है या फिर मीडियम कट ऑफ स्टेट है या फिर लो कट ऑफ स्टेट रहने वाला है। तो आशा करता हूं कि आपको जो है ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मन में इसके अलावा कोई भी अगर आपके मन में डाउट है तो आप कमेंट्स करके जो है ज़रूर पूछ लीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह का कंटेंट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.